जानिए मोटापे को दूर भगाकर कैसे आप बन सकते हैं स्लिम ट्रिम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के बदलते लाइफस्टाइल ने लोगों के खाने पीने की आदतों को पूरी तरह से बदल कर रख दिया है। लोग घर के बने खाने की बजाय बाहर के खाने को ज़्यादा तवज्जो देते हैं। आज के युवाओं को खासकर फास्ट फूड और जंक फूड बहुत पसंद आता है, लेकिन यह खाना हमारे शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाता है। मोटापे की खास वजह इन चीज़ों को ही माना जाता है। एक बार मोटापा बढ़ जाए तो उसे कंट्रोल में करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपना मोटापा घटा सकते हैं। इसके लिए कुछ घरेलू नुस्खे आपको हम बताने जा रहे हैं। जैसे पहला है नींबू पानी। पेट की चर्बी को कम करने के लिए अपने दिन की शुरुआत नींबू पानी से करें। गुनगुने पानी में नींबू का रस और थोड़ा सा नमक मिलाकर रोज सुबह इसका सेवन करने से आपका मेटाबॉलिज्म दुरुस्त रहता है और साथ ही आपका वजन कम रहता है। अगला है ब्राउन राइस। अगर आप चावल खाने के शौकीन हैं तो सफ़ेद चावल के बदले ब्राउन राइस का सेवन करें। इसके अलावा अपने आहार में ब्राउन ब्रेड, साबुत अनाज और ओट्स जैसी चीज़ों को शामिल करें। अगला है मीठे से दूर रहें। साथ ही आप अपनी चर्बी को कम करने के लिए मिठाई से दूर रहें। मीठे चीज़ जैसे मिठाई, मीठी पीने वाली चीज़ें और ऑयली चीज़ों से दूर रहें, क्योंकि ये शरीर पर चर्बी जमा करते हैं। यह चर्बी आपके शरीर के कुछ हिस्सों जैसे पेट और जांघों पर जमा हो जाती है। अगला है खूब पिए पानी। शरीर की चर्बी कम करने के लिए खूब पानी पिएं। रोजाना पानी पीने से आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है और शरीर से विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। अगला है कच्चा लहसुन खाएं। सुबह के समय दो या तीन कच्चे लहसुन की कलियां खाना और ऊपर से नींबू पानी पीना आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इससे वजन दोगुनी तेजी से कम होता है। इसके साथ ही आपके शरीर में रक्त प्रवाह भी सुचारू रूप से काम करने लगता है। अगला है मांसाहार से दूर रहें। मांसाहारी भोजन से दूर रहें क्योंकि इसमें वसा काफ़ी मात्रा में होता है, जिससे वसा शरीर में जमा होने से सेहत से जुड़ी परेशानियां शुरू हो जाती हैं। अगर आप सच में ही वजन कम करना चाहते हैं तो नॉनवेज को छोड़कर वेज खाना खाएं। अगला है खूब सब्जियां खाएं। सुबह शाम एक कटोरी फल और सब्जियां आपकी सेहत के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। इससे आपका पेट तो भरा ही रहेगा, साथ ही आपको खूब एंटीऑक्सीडेंट्स, मिनरल मिलता रहेगा, जिससे आपकी चर्बी कम होगी। अगला है खाना पकाने का तरीका भी बदलें। भोजन में दालचीनी, अदरक और काली मिर्च जैसे मसालों का इस्तेमाल जरूर करें। इन मसालों में सेहत के लिए फायदेमंद तत्व होते हैं। इससे आपकी इंसुलिन क्षमता बढ़ती है और साथ ही शरीर में रक्त की शर्करा कम होती है। अगला है क्रेनबेरी का जूस। क्रेनबेरी जूस में ऑर्गेनिक एसिड होने से यह हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स पर सकारात्मक असर डालता है। यह एंजाइम हमारे शरीर में जमा अतिरिक्त वसा को खत्म करने का काम करते हैं।
अगला है बादाम। बादाम में विटामिन ई और प्रोटीन के अलावा फाइबर अधिक होते हैं, जिससे आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है। हालांकि उसमें कैलोरी थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन वे पेट का मोटापा नहीं बढ़ने देती हैं।